कुछ टिप्स लाइफ कोचिंग से संबंदित जो मैं देना चाहूँगा उन में से हमेशा प्रैस करते हैं कि लोग सकारत में सोचें हमेशा होलिस्टिक रहें या अपने संपूर्ण स्वरूप को देखें बजा इसके कि वो सिर्फ अपने व्यवसायिक, सिर्फ अपने काम सिर्फ अपनी हैल्च, सिर्फ अपना परिवार ता Gallpoint गभिषिवि जीवन या आपनी एक Spiritual Life के बारे में सोचें वो उन्हें संपूर्ण इंडिविज्डल बनने के लिए इन सारी चीजों के बीच में एक संतुलन स्थातिक करना बहुत बहुत जरूरी है जब भी आप किसी भैस एक्रसित हो या आपको कोई भी ऐसी चीज जो लगातार बौदर करती है प्रयास करें कि उसका निदान शीद, शीद्र से शीद्र करें उससे ज़्यादा उसके साथ बहुत लंबे समय तक हुनना रहें एक अच्छा साथ ही अपने साथ ढूंडें जिससे आप लगातार कुछ न कुछ सोचल एंगेजमेंट के तौर पर या इंटेलेक्ट्वल एंगेजमेंट के तौर पर उससे बात कर सकें अपनी सेहत का ख्याल रखना बहुत आवश्यक्ता है पुकर सेहत जो है हर चीज़ का एक सेंटर है और अगर सेहत अच्छी नहीं है तो उसके बाद और कुछ भी बहुत ही वैलिद नहीं रह जाता सफलता और खुशी इन दोनों चीज़ों के बीच में प्रयास करें के हमेशा डिफरेंशेट करें आप बहुत सारे उधारन ऐसे पाएंगे जहां सफल लोग खुश नहीं है और बहुत से ऐसे लोग हैं जो खुश हैं लेकर वो सफल नहीं इन दोनों चीज़ों के बीच में हमेशा समंजस स्थापित चुदने की कोशिश करें और प्रयास ये करें कि आप अपने passion का काम करें जो आपको पसंद है अपना वो काम करें किसी भी चीज़ के साथ बहुत लंबे समय तक मजबूरी बच चुड़े ना रहे रिष्टों को बेहतर तरीके से परिभाशित करें और उन्हें जितना हो सके पौधों की तरह सीचें और जितना प्रगाड अपने संबंद बना सकें एक अच्छे social individual के तौर पे हमेशा समाज में रहे जब भी आपको ऐसा लगे कि कोई ऐसी चीज आपको बाधित कर रही है जो आपके नियंतरम में नहीं है या आप उसे समझ नहीं पा रहे हैं तब हमेशा एक specialist की सला लीजे जब भी आपके जीवन में कोई ऐसा समय आता है या जब भी आपको ऐसा लगता है कि अब इस चीज में मुझे किसी external intervention की आप शक्ता है तो किसी professional को ढूने जैसे तब यह थोड़ी सामाने सर्थी जुकाम से जादा होने के बाद आप एक doctor की तलाश करते हैं से अपने व्यावारों में आते हुए परिवर्तन या अपनी अपनी lifestyle में आते हुए परिवर्तन के लिए हमेशा एक professional life coach की तलाश करें और उन्हें